अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Zaika Shahnaz का। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक ही होंगे। तो आज की रेसिपी बहुत ही यमी है। आज मैं आप सबके लिए बनाने वाली हूँ अपने स्टाइल में आलू मटर, यानी कि सूखी वाली वाइट मटर जो आती है, इसे बटाना भी कहते हैं। तो आलू मटर के जो है मैं आज छोले बना के बताऊँगी। इस रेसिपी को देखने के बाद आप अगर बनाएँगे तो आप अगर इसे खाएँगे तो जितने भी आज तक आपने आलू मटर के जो है छोले बनाए हैं, सभी के सभी इसके सामने जो है फीके पड़ जाएँगे। तो मैं ये बात आपको गारंटी के साथ कहती हूँ। तो ज़रूर आप इसे बनाइए और रेसिपी को इस फॉलो करने के लिए आपको पूरा लास्ट तक वीडियो को देखना होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर रेसिपी पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे देख सकते हैं जो सूखी वाली जो वाइट मटर है ले लिया है, लेकिन इसे मैंने चार से छः घंटे के लिए भिगा दिया था। ये लगभग डेढ़ कप का है, डेढ़ के, डेढ़ कप के हिसाब से है। अगर इसे आप चाहें तो ओवरनाइट के लिए भी भिगा सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से धो लेना है। भीगने के बाद अब इसको हम कुकर में शिफ्ट करेंगे। और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी डेढ़ गिलास पानी। और अब इसी के साथ मैं नमक डालूँगी वन टीस्पून और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। तो साथ ही मैं इसमें एक बड़े साइज़ का आलू डाल दूँगी साथ ही उबलने के लिए, लेकिन आलू को अच्छी तरह से धो लीजिए और दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा कट कर लीजिए। कट कट लगा लेंगे और उसके बाद ही हम इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स करके डाल देंगे। तो हमें इससे ये फ़ायदा हो जाएगा कि हमारा आलू भी इसी में बॉइल्ड हो जाएगा। तो अब हम इसमें चार विसिल लगाएँगे, यानी कि चार सीटी लगाएँगे और चार सीटी के बाद सारा प्रेशर जाने के बाद तो खोल के चेक करेंगे। तो आलू तो जैसे भी अच्छे तरह से पक गया होगा, बॉइल्ड हो गया होगा। आप देख सकते हैं आलू बॉइल्ड हो गया तो आलू को हटा लेते हैं। मैं, मेरे ख्याल से मटर जो है अच्छी तरह से बॉईल नहीं हुआ है, ये अभी भी थोड़ा सा जो है बाकी है, एकदम से ये अच्छी तरह से बॉईल नहीं हुआ है। हाथों से भी मैंने चेक कर लिया है। तो चलिए और एक सीटी इसमें हम लगा लेते हैं, लेकिन पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। इतने पानी में ही हमें एक सीटी और लगा लेना है मीडियम फ्लेम में। तो जब तक कि हमारी और एक सीटी लग रही है तो चलिए मैं एक मसाला रेडी कर लेती हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है पंद्रह लहसुन की कलियाँ, डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा को छोटे छोटा कट कर लिया है और चार हरी मिर्च ले लिया है और तीन सूखी लाल मिर्च को मैंने भिगा के रख लिया था। तो आप चाहें तो उसे सारी चीज़ों को कूट सकते हैं दरदरा, या फिर आप इसको मिक्सी के जार में डाल के बिना पानी डाले ऐसे ही दरदरा आप पीस लीजिए। तो चलिए मैं पीस के बताती हूँ, आपको जो आसानी लगे आप वो कर सकते हैं। अगर आपको कूटना है तो कूट लीजिए, नहीं तो इस तरह से बिना पानी डाले आपको दरदरा सा इसको पीस लेना है। महीन बिल्कुल भी नहीं करना है, इस तरह से दरदरा ही रखना है। इसी से ही वो जो हमारे छोले का जो टेस्ट है और जायका है उभर के आएगा। तो चलिए कुकर को ठंडा करने के बाद, एक सीटी लगने के बाद मैंने खोल लिया है। अब देख सकते हैं पानी भी थोड़ा सा कम हो गया है, हमें जितना चाहिए था, और जो हमारा मटर है वो भी अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो चलिए इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे और पानी के साथ ही हमें इसे बाउल में शिफ्ट करना है, पानी को छान के बिल्कुल भी नहीं निकालना है। तो फिर से उसी कुकर को धो के मैंने फिर से गैस में चढ़ा लिया है और अब मैं इसमें टू टेबल स्पून जो है मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल डाला है। आप अपनी कुकिंग ऑयल ऐड कर सकते हैं। ऑयल गर्म होते ही इसमें वन टीस्पून सरसों, वन टीस्पून जीरा डाल के तड़कने देंगे और जैसे ही दोनों चीज़ें तड़कने लगे तो अब मैं इसमें डाल दूंगी बारीक कटा हुआ एक मीडियम साइज का प्याज। बारीक बारीक काट लेना है और प्याज डालते ही साथ ही मैं इसमें थोड़े से करी पत्ते डाल दूंगी। मैंने तड़के में इसलिए नहीं डाला कि करी पत्ते ज़्यादा ही कुछ अगर ज़्यादा ही जल जाएंगे तो इसका फ्लेवर जो है जो चला जाता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या किया ना, प्याज के साथ ही करी पत्ते को डाला है, तो इसका फ्लेवर जो है इसमें रह जाएगा। तो उसके बाद हम इसको जब प्याज को भूनेंगे तो साथ ही में वो भी भुनने लगेगा। जैसे ही प्याज हमारा थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दूंगी अपना जो कुटा हुआ मसाला। इसी के साथ थोड़ा सा पानी डालेंगे, यानी कि वन टेबल स्पून जितना। मसाला जलना नहीं चाहिए, गैस का फ्लेम स्लो कर लीजिए और अच्छी तरह से इसको भूनेंगे ताकि इसका कच्चा फ्लेवर जो है निकल जाए। जैसे ही इसका कच्चा फ्लेवर निकल जाएगा तो मैं इसमें अब डाल दूंगी थोड़े मसाले और कटा हुआ टमाटर। तो चलिए डालते हैं। तो अब मैं इसमें ड्राई मसाले डालने से पहले इसमें टमाटर डाल दूंगी। दो मीडियम साइज का टमाटर मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो टमाटर डालने के बाद इसमें मैं फिर से डालूंगी वन टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून जीरा पाउडर। और हल्दी पाउडर इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि हमने हल्दी ऑलरेडी डाल रखा है। और इसमें मैं डालूंगी हाफ टी स्पून जो है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें बहुत सारा मिर्ची डाल रखा है। तो आप स्किप भी करना चाहें तो कर दीजिए, नहीं तो कश्मीरी लाल मिर्च इसमें ऐड करेंगे। तो उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दूंगी ताकि टमाटर मसाला जो है कुछ भी जले नहीं और अच्छी तरह से ये जो है पक जाए। तो इसके लिए पानी डालने के बाद मैंने लीड ढक दिया है और गैस का फ्लेम स्लो कर लिया है। तो आप देखेंगे तीन से चार मिनट बाद खोल के चेक करेंगे तो टमाटर आपका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया होगा और मसाला जो है ऑयल छोड़ने लगेगा। फिर भी हम इसे खुला लीड खोल के एक से दो मिनट और भून लेते हैं। थोड़ा सा गैस का फ्लेम थोड़ा जो है हाई कर लेंगे और जैसे ही आप भूनते जाएंगे आप देखेंगे कि टमाटर जो है और भी ज़्यादा अच्छी और कलरफुल लगने लगेगी।
और मसाला भी तेल छोड़ने लगेगा, तभी आप इसमें जो है बॉईल किया हुआ आलू डाल देंगे। आप हाथों से मैश करके भी डाल सकते हैं या फिर ऐसे ही मैंने जैसे डाला है, आप वैसे डाल के इसको स्पैचुला से इस तरह से आप इसको टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, जैसे थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में हमें इसे रख लेना है। तो बस ऐसे ही हम इसको फिर से एक दो मिनट भून लेंगे। मसालों के साथ में गैस का फ्लेम मैंने मीडियम में रखा हुआ है। तो आलू को एक से दो मिनट भूनने के बाद अब हमने हमारा जो उबला हुआ मटर हमने पानी के साथ रखा था उसे पूरा ही डाल देना है इसमें। और नमक भी आप थोड़ा अपने हिसाब से मतलब अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें, क्योंकि मटर में हमने पहले ही नमक डाल रखा है। तो अब चलिए इसमें थोड़ा पानी ऐड करते हैं। वन ग्लास पानी जितना मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे। और जो है मैं क्या करूँगी, अगर जो भी बड़े बड़े टुकड़े में आलू आपको दिखे ज़्यादा बड़े टुकड़े में तो आप उसको तोड़ सकते हैं। तो अब लीड ढककर हमें इसे पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से कुक करना है। तो जैसे ही पाँच मिनट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जो है हमारी जो मटर की छोले है बन के रेडी है। अगर आप इसे आलू स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, सिर्फ़ छोले मटर से छोले बना सकते हैं। तो अब चलिए कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और आप देख सकते हैं कितना यमी और कितना इजी रेसिपी है। बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है। आप इसको पूरी पराठे और ऐसे ही स्नैक्स टाइम में आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये। और आप देख सकते हैं बहुत ही यम्मी कलरफुल लग रहा है। हमने जो इसमें मसाला जो हमने ऐड किया है ना अपना बनाया हुआ, उसी से ही इसका जो फ्लेवर है आता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई करना। तो चलिए फिर देर किस बात की है गर्मा गर्म इसको सर्व कर लेते हैं। तो आप ज़रूर ये रेसिपी एक बार ट्राई करना। और इसके साथ साथ बहुत सारे मैंने रेसिपी अपने चैनल पे डाल रखा है। आप उसे भी जाके देख सकते हैं। और थोड़े बहुत रेसिपी की जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे भी जाके चेक कर सकते हैं। और ऊपर से इसको गार्निशिंग कर देते हैं कटे हुए हरे धनिए के साथ। आप देख सकते हैं बहुत ही यमी और कलरफुल जो है हमारा आलू मटर का जो छोले बन के रेडी हुआ है। तो ज़रूर आप ये रेसिपी ट्राई करें, मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलूँगी एक नए अलग मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।